रोमांचक मुकाबले में आखिरी ओवर में टीम इंडिया ने दी ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त, छह रनों से जीता मुकाबला। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सीरीज के पांचवें मुकाबले में शानदार परफॉर्मेंस करते हुए टीम इंडिया की तरफ से आखिरी ओवर में घातक गेंदबाजी के दम पर भारतीय टीम ने इस मुकाबले को शानदार तरीके से जीत लिया। तो दोस्तों, हम आपको इस मुकाबले का पूरा हाईलाइट तो इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप भी भारतीय टीम की इस बेहद ही शानदार जीत को देखकर खुश हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए दोस्तों, हम जानते हैं इस बेहद ही शानदार मुकाबले का पूरा हाईलाइट शुरुआत से ही। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के इस मुकाबले के टॉस की। तो दोस्तों, आज के इस मुकाबले में सिक्का उछाला सूर्य कुमार यादव ने, लेकिन गिरा एक बार फिर ट्रेविस हेड के पक्ष में। टॉस जीतकर उन्होंने पहले गेंदबाजी का फैसला किया और बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया भारतीय टीम को। टीम इंडिया की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ ने पहले ओवर की आखिरी गेंद पर एक बेहतरीन चौके के साथ शानदार तरीके से पारी का आगाज किया। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों तीसरे ओवर की चौथी गेंद पर जायसवाल ने हार्डी की गेंद के मिड विकेट के ऊपर से शानदार छक्का जड़कर इस मुकाबले का पहला छक्का जड़ा। तो वहीं पर इसके बाद उनका आक्रामक परफॉर्मेंस और भी जारी रहा और चौथे ओवर की दूसरी गेंद पर भी एक और शानदार चौका बैरन ड्रॉप की गेंद पर देखने को मिला। इसके बाद तो दोस्तों दोनों बल्लेबाज शानदार परफॉर्मेंस जारी रख रहे थे। इसी बीच एक और कमाल का छक्का यशस्वी जायसवाल के बल्ले से चौथे ओवर की चौथी गेंद पर देखने को मिला। वहीं पर दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार परफॉर्मेंस के बीच एक और शानदार बेहतरीन चौका ऋतुराज गायकवाड़ के बल्ले से भी जेसन बेहरेनडॉर्फ की गेंद पर देखने को मिला। भारतीय टीम का स्कोर काफी शानदार तरीके से आगे बढ़ रहा था, लेकिन तभी चौथे ओवर की आखिरी गेंद पर जेसन बेहरेनडॉर्फ की गेंद को पुल शॉट खेलना चाहते थे यशस्वी जायसवाल, लेकिन यहाँ पर गेंद सीधे नेथन एलिस के हाथों में गई और भारतीय टीम को पहला झटका लगा। हम बात करें यशस्वी जायसवाल की तो उन्होंने 15 गेंदों पर 21 रनों की पारी खेली, लेकिन वो पेविलियन लौटे। तो उनके आउट होने के बाद पांचवें ओवर की तीसरी गेंद पर एक और झटका भारतीय टीम को लगा और ऋतुराज गायकवाड़ को भी यहां पर पेविलियन भेजने में कामयाब हुई ऑस्ट्रेलिया की टीम और भारतीय टीम को एक और झटका लगा। इसके बाद दोस्तों कप्तान सूर्य कुमार यादव क्रीज पर उतरे तो वो आज के इस मुकाबले में ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन श्रेयस अय्यर ने उन दोनों की पार्टनरशिप में एक चौका जरूर लगाया छठवें ओवर की चौथी गेंद पर। लेकिन इसके बाद दोस्तों भारतीय टीम को कप्तान सूर्य कुमार यादव के रूप में एक और झटका लगा। सूर्य कुमार यादव अच्छी बल्लेबाजी कर सकते थे, लेकिन आज के मुकाबले में सात गेंदों पर पांच रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद रिंकू सिंह आए, उनके बल्ले से भी एक चौका जरूर देखने को मिला, लेकिन दसवें ओवर की पहली गेंद पर वो एक और बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर टिम डेविड के हाथों में गेंद चली चली गई और यहाँ पर संगा ने एक और सफलता दिला दी। रिंकू छह रन बनाकर पेविलियन लौटे, लेकिन एक छोर से श्रेयस अय्यर काफ़ी शानदार बल्लेबाजी करते हुए स्कोर को आगे बढ़ा रहे थे, तो उनका अच्छा साथ दिया जितेश शर्मा ने भी। इसी बीच दोस्तों यहाँ पर जितेश शर्मा के आउट होने के बाद शानदार बल्लेबाजी करके दिखाई श्रेयस अय्यर के साथ मिलकर अक्षर पटेल ने।
इसी बीच दोनों बल्लेबाजों के बल्ले से कई बेहतरीन शॉट देखने को मिले, जहां पर अक्षर पटेल ने भी जेसन बेरेनड्रॉप की गेंद पर कमाल का चौका लगाया। तो इसके बाद जेसन बेरेनड्रॉप के ही बल्ले गेंद पर उनके बल्ले से एक और कमाल का छक्का भी देखने को मिला। तो वहीं पर श्रेयस अय्यर भी दूसरे छोर से कमाल की बल्लेबाजी करते हुए नजर आए। लेकिन इसी बीच दोस्तों यहाँ पर दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार पचास रनों की पार्टनरशिप भी हुई। इस पार्टनरशिप ने भारतीय टीम को थोड़ी बहुत मजबूत स्थिति में पहुँचाया। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर श्रेयस अय्यर अपना अर्धशतक बनाने में कामयाब होने की तरफ बढ़ रहे थे, तभी भारतीय टीम को उन्नीसवें ओवर की चौथी गेंद पर अक्षर पटेल के रूप में एक और झटका लगा। अक्षर पटेल बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन हार्डी को अपना केस थमा बैठे और जेसन बेरेनड्रॉप ने उन्हें पेविलियन भेज दिया। उन्होंने इस मुकाबले में इक्कीस गेंदों पर इकतीस रनों की पारी खेली। तो वहीं पर इसके बाद श्रेयस अय्यर ने आखिरी ओवर में शानदार परफॉर्मेंस किया। बीसवें ओवर की पहली गेंद पर उनके बल्ले से कमाल का चौका निकला। तो इसकी अगली गेंद पर उनके बल्ले से निकले हुए एक कमाल के छक्के ने उनके स्कोर को 50 रनों तक पहुंचा दिया और बेहतरीन अर्धशतक श्रेयस अय्यर ने पूरा किया। लेकिन दोस्तों अर्धशतक के बाद वो बीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर एक और बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, तभी दोस्तों यहाँ पर भारतीय टीम को एक और झटका श्रेयस अय्यर के रूप में लगा। अय्यर कमाल की बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन सैंतीस गेंदों पर तिरपन रनों की शानदार बल्लेबाजी करके वो भी पेविलियन लौटे। इसके बाद अंत में रवि बिश्नोई के रूप में टीम इंडिया ने एक और विकेट गंवाया, लेकिन 20 ओवर की समाप्ति तक भारतीय टीम ने 160 रन बनाए और एक सौ इकसठ रनों का लक्ष्य ऑस्ट्रेलिया की टीम के सामने रखा। वहीं पर इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी ऑस्ट्रेलिया की टीम की शुरुआत उतनी अच्छी नहीं रही और ऑस्ट्रेलिया की टीम को पहला झटका तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर मुकेश कुमार ने दे दिया, जब उन्होंने यहाँ पर जोशुआ फिलिपी को बोल्ड करके पेविलियन भेजा, जिन्होंने चार गेंदों पर सिर्फ चार ही रन बनाए। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ट्रेविस हेड और मैकडोरमेंट ने काफ़ी शानदार बल्लेबाजी की। इस दौरान शानदार बल्लेबाजी करते हुए तीसरे ओवर की आखिरी गेंद पर मैकडोरमेंट के बल्ले से एक शानदार चौका देखने को मिला। तो वहीं पर इसके बाद उनके बल्ले से एक कमाल का छक्का भी देखने को मिला। तो वहीं पर दूसरे छोर से ट्रेविस हेड ने भी कमाल की बल्लेबाजी जारी रखी और पांचवें ओवर की चौथी गेंद पर उनके बल्ले से भी एक और कमाल का छक्का देखने को मिला। यह भी अद्भुत छक्का था जो कि डीप मिड विकेट के ऊपर से सीधे छह रनों के लिए स्टैंड में डिपॉजिट हुआ। लेकिन इसके बाद दोस्तों पांचवें ओवर की पांचवीं गेंद पर भारतीय टीम को एक और सफलता मिली। यहाँ पर ट्रेविस हेड को बोल्ड करके पेविलियन भेज दिया रवि बिश्नोई ने। उन्होंने अठारह गेंदों पर अट्ठाईस रन बनाए, लेकिन अंत में वो भी रवि बिश्नोई का शिकार बने। इसके बाद दोस्तों एरोन हार्डी भी ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए और वो भी बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में अपना कैच श्रेयस अय्यर को थमा बैठे और वो भी रवि बिश्नोई का ही शिकार बने और सातवें ओवर के आखिरी गेंद पर वो भी चलते बने। उन्हें रवि बिश्नोई ने आउट किया, उन्होंने दस गेंदों पर छः रन बनाए। तो वहीं पर इसके बाद टिम डेविड क्रीज पर उतरे तो उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए ग्यारहवें ओवर की दूसरी गेंद पर एक शानदार छक्का जड़ा। कमाल का शॉट, पुल शॉट उनके बल्ले से देखने को मिला। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बारहवें ओवर की तीसरी गेंद पर कमाल की बल्लेबाजी करते हुए मैकडरमट ने एक और शानदार छक्का जड़ दिया।
यह भी एक बेहतरीन शानदार शॉट था। इसके बाद तेरहवें ओवर की पांचवीं गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और कमाल का छक्का देखने को मिला। लेकिन इसी बीच दोस्तों शानदार बल्लेबाजी कर रहे ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से टिम डेविड और मैकडरमोट ने बेहतरीन साझेदारी कर डाली और यहाँ पर टीम के स्कोर को शानदार तरीके से आगे बढ़ा रहे थे। तभी चौदहवें ओवर की दूसरी गेंद पर अक्षर पटेल की गेंद पर टिम डेविड गलती कर बैठे और अपना कैच सीधे यहाँ पर थमा बैठे आवेश खान के हाथों में और भारतीय टीम को एक और सफलता टिम डेविड के रूप में मिली, जिन्होंने सत्रह गेंदों पर सत्रह रन बनाए। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों शानदार बल्लेबाजी करते हुए पंद्रहवें ओवर की दूसरी गेंद पर शानदार अर्धशतक पूरा किया छक्के के साथ मैकडरमोट ने। ये कमाल का अर्धशतक था इनका। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों पंद्रहवें ओवर की आखिरी गेंद पर मैकडरमोट एक और बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर वो अपना कैच सीधा रिंकू सिंह को थमा बैठे और एक और सफलता टीम इंडिया की झोली में आ गई। बेन मैकडरमोट इस मुकाबले में छत्तीस गेंदों पर चौपन रन बनाकर आउट हुए। तो इसके बाद दोस्तों सत्तरवें ओवर की तीसरी गेंद पर मैथ्यू शॉर्ट को भी बोल्ड करके पेविलियन भेज दिया मुकेश कुमार ने। तो इसके बाद नए बल्लेबाज को भी पेविलियन भेजते हुए वो कामयाब हुए और डेर सिस भी इस मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाए और दो गेंदों पर मिली दो सफलताओं ने यहाँ पर टीम इंडिया को इस मुकाबले में बेहद ही शानदार तरीके से वापसी करवा दी। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैथ्यू वेड कमाल की बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन आखिरी ओवर में जब मुकाबले के लिए जीत के लिए दस रन चाहिए थे तो वो शुरुआती दो गेंदों पर कुछ नहीं कर पाए और तीसरी गेंद पर बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में अपना विकेट गंवा बैठे और भारतीय टीम को मैथ्यू वेड के रूप में बड़ी सफलता मिल गई। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैथ्यू वेड के आउट होने के बाद तो ये मुकाबला भारतीय टीम की झोली में आ गया, क्योंकि इसके बाद कोई भी बल्लेबाज बाउंड्री भी नहीं लगा पाया और इस मुकाबले में भारतीय टीम ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए इस मुकाबले को बेहद ही रोमांचक मोड पर छः रनों से जीत लिया। तो दोस्तों भारतीय टीम की ये शानदार जीत आपको कैसी लगी, आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।